आप सभी का स्वागत है आपके अपनी चैनल में तो आज के सेशन में एक ज़रूरी अपडीट आपके साथ शेयर कर रहा हूं बहुत जादा सेवह आपका वेशनी करोगा जैसे कि आप टाइटल से देख सकते हैं अच्छी पॉसिबिलिटी है कि कल 13 नमंबर को आपको जो फ्राइडे है रिजल्ट देखने को मिल सकता है क्योंकि 14 और 15 को बैंक वालिडे रहेगा तो अच्छी चांसे है कि 13 नमंबर को आपको ये रिजल्ट देखने को मिल सकता है अब किसी इश्यो में 13 नमंबर को अगर रिजल्ट नहीं डिकलियर किया जाता है तो almost certain possibility है कि 20 नमंबर को next Friday पे ये रिजल्ट डिकलियर हो जाएगा तो ये दो dates निकल के आ रही है जहां तक मेरी बाते हुए है बैंक में भी मेरे कलिक से कुछ बाते हुए है तो उन्होंने बताया कि यार जोइनिंग का उनका टार्गेट है 18 जैनुवरी तक आप लोगों की जोइनिंग करवाने का तो उसके लिए कोशिश उनकी यह है नमंबर में ही रिजल्ट डिकलियर करेंगे और जनरल यह दिवाली के आसपास करते ही है दिवाली से जस्ट पहले या दिवाली के जस्ट बाद वाले फ्राइडे को तो 13 नमंबर और 20 नमंबर दो हाई पॉसिबिलिटी डेट्स निकल के आ रही है तो कि 18 जन्वरी तक इनका टार्गेट रहेगा मंडे है जो तब तक आप लोगों की जॉइनिंग करवाने का जैसे साइकल ना बिगने लास्ट येर भी जो मंडे था वो 13 जन्वरी को था जहां तक मुझे आद है इस बार जो मंडे पढ़ रहा है वो थर्ड वीक फाला वो 18 जन्वरी को पढ़ रहा है अगर टार्गेट है तो इसी महीने करवाना पड़ेगा और इस महीने की दो पॉसिबल डेट्स है थर्टींथ और 20 जन्वर तो कल थोड़ी नज़र रखिए कि SBA के साइट पर कुछ अपड़ेट आता है तो मैं तो शेर करूंगा अगर थर्टींथ को किसी कारण से नहीं आता तो 20 जन्वर पर हाई पॉसिबलिटी डेट बन जाएगी ठीक है तो चलिए दोस्तों जल्दी से आपके साथ ये न्यूर शेर करनी थी रिक्वेस्ट यह है कोई भी नेगेटिव कमेंट मत कीजेगा कोई ओफिशल अपड़ेट नहीं दे रहा हूँ मुझे ही जो बाते पता चलती है वो आपके साथ मेरा एक ओपिनियन है वो शेर कर रहा हूँ गर आपको पसंद आता तो अच्छे बात है नहीं आता है तो कोई फोर्स फुल नहीं है कोई फोर्स ने कर रहा है मैं आपको देखने लिए चैनल को मत फॉलो कीजेगे तो मेरे दोस्तों आज के सेशन में इतना है नाव देट सो टोड़े सेशन ठीक है